आज हम बनाने वाले हैं bread pizza. देख सकते हैं दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। लग रहा है ना मार्केट जैसा bread pizza. आप इस तरह से bread pizza बनाएँगे तो आपका bread pizza परफेक्ट बनेगा। वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। बच्चों को फेवरेट पिज़्ज़ा बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजू, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है।
एक बाउल लेंगे, उसमें चार चम्मच सॉस डालेंगे, टमाटो सॉस। अब इसमें दो चम्मच पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। अब इसे मिक्स कर देते हैं और पेस्ट तैयार कर लेते हैं। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिए। अब मिश्रण रेडी कर लेते हैं। एक बड़ा सा बाउल लिए हैं। बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर टमाटर को सीड निकाल दिए हैं। चाट मसाला एक छोटी चम्मच, चिली फ्लेक्स एक छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार एक छोटी चम्मच। अब इसमें थोड़ी सी ओरिगेनो डाल देंगे। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। चार ब्रेड की स्लाइसेस लिए हैं। अब इसमें सॉस लगा देंगे। जो मैंने सॉस को रेडी करके रखा है, वो सॉस को लगा देते हैं। चारों ब्रेड की स्लाइसेस में इस तरह से सॉस लगा देते हैं। मैंने चार bread pizza बना रही हूँ, इसलिए चार ब्रेड की स्लाइसेस लिए हैं।
चारों ब्रेड की स्लाइसेस में सॉस लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर मिश्रण को रख देते हैं।
चारों ब्रेड पे इसी तरह से मिश्रण को रख देते हैं। चारों ब्रेड को इस तरह रेडी कर लिया है। अब इसमें चीज़ डाल देते हैं, ग्रेट किया हुआ चीज़। बाकी के बचे हुए ब्रेड स्लाइसेस पे इस तरह से चीज़ को डाल देते हैं। अगर आपको bread pizza ज़्यादा बनाना है तो इन सारी चीज़ों को क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। चार bread pizza को रेडी कर लिए हैं। अब इसे सेक लेते हैं।
तवा को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसके ऊपर बटर लगा देते हैं। एक चम्मच बटर लिए हैं। पूरी तरह से इसे फैला देते हैं। बटर को अच्छे से लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर bread pizza रेडी करके रखे हैं, उसे रख देते हैं। एक बार दो bread pizza को सेक लेंगे। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। bread pizza को तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही सोटे कर लेते हैं। अब इसे कवर कर देते हैं। तीन मिनट हो गया है। चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। देख सकते हैं, दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। देख सकते हैं, दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है। बाकी के बचे हुए bread pizza को सेक लेते हैं। अब इसमें बटर ग्रीस कर देते हैं, बटर को अच्छे से लगा देते हैं। अब इसके ऊपर bread pizza को रख देते हैं। अब इसे कवर कर देते हैं। कवर करके लो फ्लेम पे तीन मिनट पका लेते हैं। तीन मिनट हो गया है, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसे निकाल देते हैं। देख सकते हैं, दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है। सारे bread pizza को सेक लिए हैं। bread pizza को सर्व कर दिए हैं। दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए और कमेंट कर कर बताएँ आपके bread pizza कैसा बना। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।